So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IOC की। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहाँ आपको निफ्टी, बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स जो है मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना। तो वीडियो को करते हैं कंटिन्यू। सो IOC में अगर देखें फाइनली डिविडेंड से रिलेटेड एक बड़ी न्यूज़ आई है और लग रहा है कि आने वाले टाइम में इस पर्टिकुलर शेयर में एक तगड़ा डिविडेंड हमें मिल सकता है। तो यहाँ पर हमने पहले भी कई बार डिस्कस किया था कि IOC आने वाले टाइम में डिविडेंड अनाउंस करेगा और एग्जैक्टली वो चीज़ हमें देखने को भी मिल रही है। IOC की अगर हम बात करें तो 170 के अराउंड शेयर ने क्लोजिंग दी थी और वही अगर हम बात करें तो तीन रुपये के अराउंड शेयर में यहाँ पर आज एक गिरावट भी नजर आई और वही पिछले पाँच दिनों में कई अपसाइड डाउन मोमेंटम भी रहे। तो यहाँ पर अगर देखें तो एक रिपोर्ट सामने आई है, इसे हम डिस्कस करते हैं। Indian oil dividend 2024 record date announcement latest update. तो यहाँ पर अगर देखें इससे रिकॉर्ड डेट से रिलेटेड एक न्यूज़ आ रही है। तो यहाँ पर अगर देखें का पूरा यहाँ पर आप देख सकते हो IOC dividend 2024 announcement. Indian Oil has informed that its board will meet on April 30। तो यहाँ पर अगर देखें तो बोर्ड ने यहाँ पर इन्फॉर्म किया है कि 30 अप्रैल के दिन यहाँ पर एक मीटिंग होगी। इस मीटिंग में कंसिडर किया जाएगा और अप्रूव किया जाएगा यहाँ पर जो डिविडेंड है उसके प्रपोजल के लिए। तो एक बड़ी चीज़ है, dividend is a reward that a company pays to its share holders. Dividend एक रिवार्ड होता है जो कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को देती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें a board meeting of the company schedule on Tuesday. अब यहाँ पर अगर देखा जाए मंगलवार को ये मीटिंग होगी 30 अप्रैल 2024। IOCL set it a regulatory filing dated April 10। तो यहाँ पर 10 अप्रैल के दिन यहाँ पर ये डिसीजंस लिए गए हैं। तो एक अच्छी चीज़ यहाँ पर ये नज़र आ रही है कि कंपनी की ओर से 30 तारीख को यहाँ पर एक मीटिंग होगी, जो ये काफ़ी अच्छी बात है। और वही अगर हम देखें डिविडेंड पहले भी कई बार दे चुकी है। 2023 और टोटल डिविडेंड कितनी बार दिए हैं, 38 बार दिए हैं, ठीक है। 2001 से कंटिन्यूसली डिविडेंड दिए जा रही है कंपनी। 2023 में दो बार दिया था और एक्सपेक्टेड था कि फरवरी में मिलेगा, बट ऐसा नहीं हुआ। तो फरवरी 2022 में दो बार डिविडेंड मिले हैं, 2021 में चार बार डिविडेंड कंपनी ने दिए हैं। तो यहाँ पर अगर देखें 30 तारीख के दिन कंफर्म होगा कौन सी डेट है, डेट यहाँ पर कंफर्म होगी। आ, फिर डिविडेंड से रिलेटेड जो चीज़ें आगे बढ़ने वाली हैं, तो एक बेहतरीन शेयर है IOC और एक डिविडेंड पेइंग कंपनी रही है पिछले कुछ टाइम से, और वॉल्यूम भी इसमें अच्छा खासा है, 3 करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू है, यानी लोग खरीद रहे हैं। बट जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े कहीं ना कहीं सेलिंग के हैं, बट लेवल्स हमें देखने हो गए।
सो लेवल्स किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं और क्या पॉइंट्स है जिनके ऊपर हमें फोकस रखना चाहिए, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पर जो लेवल हमने डिस्कस किया था उसके हिसाब से तो ये काफ़ी अच्छा ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो पहले हमने आ, कल डिस्कस किया था एक proper falling wedge type pattern के बारे में और उस फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न के हिसाब से अच्छी रिटर्न भी इसने दिए। यहाँ पर आप देख सकते हो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न बना शेयर में, ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर की ओर गया और फिर एक रेंज में ये फंस गया। उसके बाद यहाँ से स्टॉक में एक ब्रेकडाउन देखने को मिला और शेयर सीधा डाउन साइड की ओर भी आता गया। बट वही अगर देखें तो स्टॉक में अगर देखा जाए तो एक बड़े टाइम फ्रेम पर आफ्टर ब्रेकआउट शेयर जो है सस्टेन कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर हम कह सकते हैं कि स्टॉक जो है यहाँ पर सस्टेन कर रहा है और सस्टेन करके यहाँ से एक अच्छी रैली एक्सपेक्ट आप यहाँ पर कर सकते हो। तो एक अच्छी पॉइंट ये भी हमें नज़र आ जाते हैं। सो, यहाँ पर बात की जाए अगर वन आवर के टाइम फ्रेम पर, तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर क्लियरली आप देख सकते हो एक proper falling wedge type pattern देखने को हमें मिलता है और इसी फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न के हिसाब से ही स्टॉक में एक ब्रेकआउट देखने को मिलता है और ब्रेकआउट के बाद सस्टेन करके शेयर में एक अच्छी रैली भी हमें देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये जो पॉइंट्स है काफ़ी आईएमपी पॉइंट्स है और इसका एक पॉजिटिव फैक्ट भी इस शेयर के ऊपर रह सकता है और यहाँ से एक अच्छी रैली भी आ सकती है और नए हाइज भी आ सकता है। तो IOC को लेकर हमने काफ़ी कुछ चीज़ें जो है डिस्कस कर ली है। इसके डिविडेंड के बारे में काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं, हमने पहले भी वीडियो बनाए थे और काफ़ी लोगों को लग रहा था कि यहाँ पर डिविडेंड नहीं मिलेगा, बट यहाँ पर डिविडेंड IOC में मिल रहा है। सो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस ज़रूर करना और कोई भी यहाँ पर अगर आपको निफ्टी बैंक निफ्टी की अपडेट चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करो। Thank you.